Hi friends, welcome back. आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा YouTube channel smart Bhaskar. मैं हूं हैप्पी सिंह। आज हम लाए हैं आपके लिए एक और धमाकेदार वीडियो जिसमें हम करेंगे अनबॉक्सिंग, रिव्यू और देंगे साथ में आपको डेमो। इस वीडियो में आप देखेंगे spot zero का क्लीनिंग spin mop जिसे बनाया है Milton कंपनी ने। तो चलिए आज हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। आपकी घर में साफ सफाई रखने के लिए ये मॉप हमारे बहुत काम आने वाला है, तो आज हम करेंगे इसी की अनबॉक्सिंग। चलिए शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। इस बार अमेज़ोन ने बहुत ही अच्छी पैकिंग की है इसकी, डबल पॉलीथीन में इसको पैक किया है। इससे पहले जब मैंने एक मिक्सर ग्राइंडर मंगवाया था उसमें ऐसे किसी भी पॉलीथीन से कवर नहीं किया गया था, केवल कंपनी के डब्बे में उसको भेज दिया गया था। लेकिन इस बार कंपनी ने बहुत अच्छा काम किया है अमेज़ोन ने। तो साथियों, यह है हमारा spin mop, aqua green colour के साथ और ग्रे कलर की इसमें स्पिन ट्रे लगी हुई है जो इस तरह से घूमती है। तो हमें मिला है बॉक्स में एक पीस क्लासिक स्पिन बास्केट, जिसमें एक साइड में ये spin mop लगा हुआ है और ये बाल्टी का एक हिस्सा है जिसमें आप पानी और लाइजोल मिलाकर इसमें स्टोर करके पोछा लगाएंगे। और साथ में हमें बॉक्स में मिले हैं ये दो पीस हैंडल, स्टेनलेस स्टील के ये बने हुए हैंडल है चमकदार, और इन दोनों को एक दूसरे में जोड़ना होगा, हमें इंस्टॉल करना होगा। और इसके लिए हमें इसके अंदर एक स्पिन दिया हुआ है, चूड़ीदार हिस्सा जो इसके अंदर हम लगाकर इसको घुमाएंगे और इस तरह से इसके अंदर फिट हो जाएगा। और हमें बॉक्स में मिले हैं दो पीस माइक्रोफाइबर रिफिल। ये है माइक्रोफाइबर से बने हुए रेशेदार धागे हैं जो हमारे फ्लोर को एकदम चकाचक क्लीन कर देंगे। इसमें माइक्रोफाइबर के रेशे और ये एक प्लास्टिक की प्लेट लगी हुई है।
ये जो माइक्रोफाइबर का जो रिफिल है ये इसके साथ एक के साथ एक और हमें मिला है, ताकि अगर एक पीस ख़राब हो जाए तो हम इसको दूसरे को यूज़ कर सकते हैं अपने मॉप में। ये जो आप माइक्रोफाइबर रिफिल देख रहे हैं इसे आपको इस मॉप प्लेट के अंदर फिट करना है। उसके बाद में जो आपने हैंडल देखा था वो हैंडल इसके अंदर फिट करेंगे और हमारा जो स्टिक है, पोछे की स्टिक है, वो बनकर तैयार हो जाएगी। इस तरह से हम इसको इसमें फंसाएंगे और ये जो नॉब है इसको अनलॉक करेंगे और इसके अंदर ये जो चूड़ीदार जगह दी हुई है इसको घुमाकर इसको अच्छे से फिट कर लेंगे। अब ये इससे बाहर नहीं निकलेगा। और ये माइक्रोफाइबर का जो प्लेट है वो इसके अंदर, जो मॉप प्लेट है उसके अंदर फिट करनी होगी। ये इसको बड़े ही थोड़ा जोर लगाकर इसको फिट करना पड़ेगा, वरना ये अगर हम नहीं करेंगे तो इस तरह से गिर जाएगी ये। तो इसको बड़े ही ताकत से थोड़ा इसको फिट करना पड़ेगा, जो अभी हम आपको बताएंगे कि इसको किस तरह से फिट करना है। और ये एक प्लास्टिक की बॉटल मिली है, ट्रांसप्लांट बॉटल है, जिसके अंदर आप थिनर वगैरह रख सकते हैं। और साथ ही साथ में मिला है ये इसका वारंटी कार्ड है। कंपनी ने इस मॉप की 1 साल की वारंटी दी है। तो आप देख सकते हैं ये इसके अंदर कुछ इंस्ट्रक्शन है यूज़ करने के, इसको किस तरह से यूज़ करना है, इसकी कैसे केयर करनी है, उसके इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। आप इसको केयरफुली पढ़ लीजिएगा, फिर इसके बाद में इसको यूज़ लीजिएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं अब ये जो माइक्रोफाइबर रिफिल है इसको हम मॉप प्लेट में किस तरह से फिट करेंगे। तो साथ ही इसको बड़ी सावधानी से आपको फिट करना है। इसमें ये रेशे हैं, इनको अच्छे से इस प्लास्टिक की प्लेट में से हटाकर इसके अंदर फिट करना है। भी ध्यान रखना कि कोई रेशा बीच में फंस ना जाए। इस तरह से आप इसको इसमें उल्टा लगा दीजिएगा और फिर इसको ज़मीन पे रखिएगा। इस तरह से ज़मीन पे रखने के बाद में अपने पैर से इसके ऊपर थोड़ा सा दबाव डालिएगा और कट की आवाज़ के साथ ये बंद हो जाएगी इस तरह से। तो ये इसमें हमने इसको अच्छे से फिट कर दिया है। अब आप देख पा रहे हो कि ये बड़ी मजबूती के साथ इसमें फिट हो गया है और ये हमारी लंबी एक स्टिक बन गई है, पोछा स्टिक। अब इससे बड़ी आसानी से हम अपने फर्श पर पोछा लगा सकते हैं। तो मॉप के इस हिस्से में हम वाटर डालेंगे, पानी डालेंगे, जिसमें लाइजोल मिलाएंगे जो आपके फर्श को बिल्कुल बैक्टीरिया फ्री कर देगा। और इसके अंदर ये लॉक है, इस लॉक को अगर हम अनलॉक करेंगे तो इस तरह से इसको आप छोटा बड़ा कर सकते हैं और ये स्पिन करता है लॉक। अनलॉक होने के बाद में जब हम इसको इस वाटर वाले हिस्से में, पानी वाले हिस्से में इसको डुबोएंगे तो ये स्पिन करेगा, घूमेगा, जिससे क्या होगा कि जो आपकी जो लाइजोल वगैरह पानी वगैरह है वो अच्छे से इसके अंदर माइक्रोफाइबर क्लॉथ है वो उसको सोख लेगा। उसके बाद में इसको निचोड़ने के लिए, ताकि फर्श पर ज़्यादा पानी नहीं गिरे, तो ये जो स्पिन वाला पार्ट है इसमें इसको लगाकर थोड़ा सा प्रेस करेंगे, जिससे एक्स्ट्रा जो वाटर है वो इसमें से रिलीज हो जाएगा। उसके बाद में आप इसको निकाल कर और अपनी जो फ्लोर है, जो आपका जो फर्श है, उस पर अच्छे से आप इसको चलाकर क्लीन कर सकते हैं। और ये जो हिस्सा आप देख रहे हैं, इस हिस्से को प्रेस कर कर आप इसको 360 डिग्री पर रोटेट कर सकते हैं, जिससे कि बेड वगैरह, अलमारी वगैरह, इनके नीचे भी आप आसानी से पोछा लगा सकते हैं। उस एरिया को भी आप अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो चलिए हम देते हैं आपको इसका एक डेमो, लाइव डेमो। ये हमने इसमें पानी डाला है जिसमें लाइजोल मिला हुआ है, ताकि जो हमारी फर्श पे बैक्टीरिया वगैरह होते हैं वो भी अच्छे से क्लीन हो जाएं। तो इस हिस्से में हम हमारा जो पोछे वाली स्टिक है वो इसके अंदर हम इसको डुबोएंगे और अच्छे से इसके अंदर डुबो के स्पिन करेंगे। जैसे ये घूमेगा और जो लाइजोल युक्त जो पानी है वो इसके माइक्रोफाइबर में अच्छे से समा जाएगा। अब इसको ज़्यादा गीला है, इस वजह से हम इसको स्पिन वाले हिस्से में डालेंगे, जिससे इसको घुमाने पर इसमें जो एक्स्ट्रा वाटर है वो यहाँ से निकलकर अंदर वाले हिस्से में चला जाएगा। अब इसको हम लॉक कर देंगे और लॉक करने के बाद में आपका फर्श है वो इस तरह से बड़ा ही आसानी से एकदम क्लीन हो जाएगा। आपके बच्चे बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे, आराम से इस फर्श पे खेल पाएंगे, कूद पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो अब बहुत ही आसान हो गया है आपकी फर्श को क्लीन करना इस spin mop के द्वारा, जिसमें आपको झुकना नहीं पड़ेगा। आपकी कमर में दर्द है तो भी आप आसानी से खड़े खड़े अपने फ्लोर को क्लीन कर सकते हैं। तो एक कमरे से दूसरे कमरे में ले जाने के लिए इसमें टायर लगे हुए हैं। इन टायरों की मदद से आप इसे बड़ी आसानी से एक रूम से दूसरे रूम में कैरी कर सकते हैं। और इसके साथ एक हैंडल दिया हुआ है जिससे आप इसको आसानी से एक जगह से दूसरी जगह पर खिसका सकते हैं। आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इसको खिसकाने में, और आप एक रूम से दूसरे रूम में ले जाकर फर्श को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। बहुत सी खास बात है इसमें, आपको बैठने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खड़े खड़े पोछा लगा सकते हैं। और जो साधारण पोछे होते हैं, जैसे ये पोछा दिया हुआ है, इससे अगर आप अपने फर्श पे पोछा लगाते हैं तो इसको बार बार आपको हाथ से निचोड़ना पड़ेगा और आपका जो हाथ है वो बार बार पानी के कांटेक्ट में आएगा। जबकि जो हमारा spin mop है उसमें आपको बार बार निचोड़ने के लिए हाथ लगाने की आवश्यकता नहीं है। तो देखिए आप कितना फ़र्क है इसमें, बहुत ही सुविधाजनक ये मॉप है। तो आप ज़रूर मंगवाइए इसे अपने घर को साफ़ सुथरा रखने के लिए, अपने बच्चों की सुरक्षा के लिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।